दिए जाएंगे उसके आधार पर आप प्रश्नों का उत्तर देने की स्थिति में रहेंगे। कुल 25 प्रश्न आपके पेपर में सीजीएल में पूछे जाते हैं। टीयर वन एग्जाम की बात कर लें चाहे टीयर टू एग्जाम की बात कर लें, उन 25 में से अगर इस सेगमेंट से आपके पेपर में चार प्रश्न भी आए और अगर इसकी पढ़ाई आपने ठीक ठाक तरीके से की है तो इस बात की पूरी पॉसिबिलिटी है कि आप चार के चारों सही कर सकते हैं। यही एक ऐसा विषय है जिस पे मैं ये मानता हूं कि आप इसमें हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं। इतिहास में इसकी संभावना थोड़ी सीमित होती है, भूगोल में भी चांसेस होते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादातर आपके पेपर में इंडियन ज्योग्राफी के प्रश्न रहते हैं, या फिर इकोनॉमिक्स में भी संभावना इस बात की बहुत कम होती है। लेकिन ये विषय एक ऐसा विषय है जिसमें समझ की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, कॉन्सेप्ट ज़्यादा है। हालांकि कोई भी सब्जेक्ट बिना कॉन्सेप्ट के तो हो ही नहीं सकता है, वो चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे जीएस के कोई भी कंपोनेंट आप ले लें, यानी आप पॉलिटी नहीं हिस्ट्री को भी, इतिहास को लेकर भी बच्चों में एक धारणा होती है कि इतिहास तो रटने वाला विषय है, इसमें क्या कॉन्सेप्ट्स है। लेकिन कॉन्सेप्ट्स के बिना कोई सब्जेक्ट नहीं है। हर एक विषय में तथ्य और यहाँ पर इसके साथ साथ अवधारणाएं यानी फैक्ट और कॉन्सेप्ट दोनों। बस अंतर इस बात का कि कुछ विषय में फैक्ट की तुलना में कॉन्सेप्ट का प्रिविलेज ज्यादा है और कुछ विषय में तथ्यों की भरमार ज्यादा है। तो जब हम इस विषय का अध्ययन करते हैं तो सबसे पहले तो आप शब्दावली पर गौर करें कि हिंदी में जो राज व्यवस्था लिखा है ये दो शब्दों से मिलकर बना है। एक टर्म इसमें लिखा हुआ है राज और एक टर्म लिखा हुआ है व्यवस्था। राज के लिए अगर इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया जाए तो हम लोग टर्म यूज कर सकते हैं रूल, और व्यवस्था के लिए हम इंग्लिश ट्रांसलेशन ले सकते हैं सिस्टम। तो ओवरऑल अगर आपसे ये मैं पूछूं कि पॉलिटी है क्या, इसमें आप क्या पढ़ेंगे, किस चीज के बारे में पढ़ेंगे, इसका कंटेंट क्या है, तो केवल इसकी इस डेफिनेशन से ही क्लेरिफाई हो जाता है कि इसमें हम अपने देश के रूलिंग सिस्टम के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, यानी भारत में कैसा रूलिंग सिस्टम है, कौन रूल करता है, कैसे रूल करता है, इन सब के बारे में जो आप अध्ययन करें ऐसे विषय को ही क्या कहा जाता है, राज व्यवस्था। ये समझ में आ गया। अब अगर मैं आपके सामने अगली लाइन लिखूं कि किसी भी देश में जो शासन की व्यवस्था है, जो शासन की व्यवस्था है यानी गवर्नेंस, ये दो प्रकार का हो सकता है। गवर्नेंस ऐसा भी हो सकता है जिसमें एक व्यक्ति के हाथ में ही पूरी सत्ता हो, यानी जिसे हम कहते हैं व्यक्ति का शासन, rule of person, rule of person. तो अगर व्यक्ति के हाथ में सत्ता है यानी शासन या पूरा नियंत्रण सरकार चलाने का एक व्यक्ति के हाथ में है, तो शासन की इस व्यवस्था को क्या कहा जाता है? ऑटोक्रेसी या और कोई नाम, मोनार्की या डेस्पोटिज्म मोनार्की इसका प्रॉपर नाम है, यानी इसी को एक नाम दिया गया, इसको कहा गया डेस्पोटिज्म मोनार्की।
निरंकुश राजशाही। निरंकुश राजशाही। तो निरंकुश राजशाही एक ऐसी शासन व्यवस्था होती जिसमें ऑटोक्रेटिक रूल होता, स्वेच्छाचारिता होती, एक व्यक्ति की मर्जी से पूरा सिस्टम काम करता। अच्छा, शासन किसे कहते हैं, रूल किसे कहा जाता है, बताइए आप लोग जनरल भाषा में। ये मत सोचिए कि पॉलिटी केवल प्योर बुकिश लैंग्वेज में आप पढ़ें, मैं बहुत जनरल तरीके से आपसे पूछ रहा हूँ कि शासन व्यवस्था के बारे में तो हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन शासन होता क्या? मान लीजिए आपसे कोई पूछता है आपने क्या पढ़ा, तो आज हमने शासन व्यवस्था भारत की पढ़ी, लेकिन किसी ने पूछ लिया शासन क्या होता है भाई बताओ, तो क्या बताओगे? शासन को अगर एक वर्ड में डिफाइन किया जाए तो उसका मतलब होता है कमांड। यानी अगर जनता में बैठे हुए लोगों को कमांड दिया जा रहा है तो हम कहेंगे जनता पर शासन किया जा रहा है। तो कमांड देने वाला अगर एक पर्सन है और सबको मानना पड़ रहा है तो इस तरह की शासन व्यवस्था को क्या कहेंगे? डेस्पोटिज्म मोनार्की। यानी इसे कहते हैं निरंकुश राजशाही। और भारत ही नहीं, पूरी दुनिया में एक समय ऐसा ही सिस्टम था। एंशिएंट टाइम में, मेडिवल टाइम में, इंडिया में तो था ही था, पूरे वर्ल्ड में यही सिस्टम था। जैसे भारत की अगर मैं बात करूं तो आप लोग पढ़ते हैं कि भारत का शासक था मान लीजिए सम्राट अशोक। तो अशोक एक ऐसा व्यक्ति है जिसका पूरे देश के शासन पर नियंत्रण, उसकी कमांड चलती है और उससे ऊपर तो कोई अथॉरिटी नहीं। जैसे मान लीजिए अशोक ने कलिंग पर चढ़ाई की, जब वो राजा बना उसके आठ साल बाद उसने कलिंग पर अटैक किया। कलिंग की लड़ाई में लाखों लोग मारे गए। अब जिनकी फैमिली के मेंबर मारे गए थे, क्या वो लोग अशोक के खिलाफ किसी कोर्ट में जा सकते थे? कोई न्यायालय था कि नहीं था? नहीं था। जबकि न्यायालय तो था उस समय। नहीं, इसका जवाब नहीं होगा, न्यायालय उस समय भी था। मौर्य प्रशासन में दो तरह के न्यायालय होते थे, एक का नाम था कंटका शोधन और एक का नाम था धर्मस्थीय। इसका पूरा विवरण मिलता है। कौटिल्य की एक बुक मिली है जिसका नाम है अर्थशास्त्र। उसमें लिखा हुआ है कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय भी न्याय करने के लिए दो तरह के न्यायालय बनाए गए थे। एक दीवानी अदालत हुआ करती थी, एक फौजदारी अदालत हुआ करती थी। तो जो यहाँ पर फौजदारी अदालत थी जिसको कंटका शोधन कहते थे, उसमें कोई भी व्यक्ति जा करके वो मुकदमा दायर कर सकता था, उसे न्याय किया जाएगा। लेकिन उस कोर्ट का सबसे बड़ा <clears throat> न्यायाधीश कौन था?
खुद राजा ही। राजा ही सबसे बड़ा न्यायाधीश था और राजा का निर्णय ही अंतिम निर्णय था, यानी राजा जो कह दे वही कानून। तो जब ऐसी कोई शासन व्यवस्था होती है तो इस तरह की शासन व्यवस्था को क्या कहा जाता है? निरंकुश राजशाही। और पूरी दुनिया में ऐसा ही सिस्टम बहुत लंबे समय तक चलता रहा। लेकिन फिर इसके बाद दुनिया के लोग जब इस व्यवस्था से तंग हो गए कि इसमें हमारा शोषण हो रहा है, तो लोगों ने इसके खिलाफ आवाज उठाई और धीरे-धीरे सिस्टम चेंज हुआ और इसके एक विकल्प के रूप में एक सिस्टम आया जिसको आज की डेट में कहा जाता है विधि का शासन। विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ। तो शासन के दो विकल्प हो गए, एक व्यक्ति का शासन, एक विधि का शासन। अब विधि के शासन का मतलब क्या हुआ? रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या हुआ? शासन करने के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बने, उसी के अकॉर्डिंग शासन होगा। तो ये रूल्स और रेगुलेशंस किसने बनाए हैं? लोगों ने बनाए या संसद ने बनाए? संसद ने बनाए। और संसद क्या है? लोगों का ही प्रतिनिधित्व है उसमें। यानी हमने आपने मिल करके एक सभा बनाई और उस सभा ने अगर कानून बनाया तो चाहे आप उसे संसद कह लें, चाहे आप उसे संविधान सभा कह लें, कुछ भी नाम दे दें, लेकिन वो लोगों की सभा, देश के लोगों ने मिल बैठ करके तय किया कि अब हमारा देश किसी की मर्जी से नहीं चलेगा बल्कि लोगों की आम सहमति से चलेगा। और कैसे चलेगा? तो चलाने के कुछ नियम कानून तय कर दिए गए और उसी कानून को आज हम क्या कहते हैं? संविधान, यानी कॉन्स्टिट्यूशन। तो लोगों द्वारा बनाया गया एक ऐसा कानून जिसमें शासन करने के सिद्धांतों का वर्णन किया गया है, उसी को क्या कहा जाता है? कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान। यानी संविधान बताता है कि देश कैसे चलेगा। किसी भी देश के लिए हम बात कर सकते हैं। तो जब संविधान के बताए नियमों से देश चलने लगे, जहां कानून का राज आ जाए, तो इस तरह की शासन व्यवस्था को क्या कहते हैं? लोकतांत्रिक शासन। तो एक बड़ा बेसिक सा प्रश्न आपसे अगर मैं पूछूं कि शासन के कौन-कौन से रूप होते हैं, टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट अगर आपसे पूछा जाए, तो अब तक मैंने दो डिस्कस किए, कौन-कौन से हो गए? एक हो गया यहाँ पर डेस्पोटिज्म मोनार्की और एक हो गया डेमोक्रेटिक, यानी इसको इंग्लिश में लिखते हैं डेमोक्रेटिक रूल। तो बहुत स्पष्ट है कि आज अगर मैं आपसे सवाल करूं कि भारत में, अब भारत पर आ जाते हैं कि भारत, क्योंकि हम लोग इंडियन पॉलिटी ही डिस्कस करने जा रहे हैं, भारत में आज की तारीख में डेस्पोटिज्म मोनार्की है या फिर जो है लोकतांत्रिक शासन? लोकतांत्रिक शासन है। अब अगर आपसे अगला प्रश्न किया जाए हम क्यों कह रहे हैं लोकतांत्रिक शासन है, तो आप जवाब क्या देंगे? क्योंकि भारत में किसका शासन है? संविधान के अनुसार शासन है, कानून के अनुसार शासन। फिर आप कहेंगे सर कैसे कह रहे हैं, यहाँ तो मोदी जी का शासन है।
तो क्या मोदी जी जो इस देश में एक सर्वोच्च सत्ता पर हैं, प्रधानमंत्री हैं देश के, वो कानून से बड़े हैं या कानून के दायरे में? कानून के दायरे में। इसीलिए लोकतांत्रिक शासन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि शासन कानून के दायरे में चलाया जाता है और लोकतांत्रिक शासन की जो सबसे बड़ी विशेषता होती है वो है लोगों का शासन। तो जरा इस टर्म को पहले समझ लिया जाए। एक टर्म है डेमोक्रेसी, जिसको हिंदी में हम कहते हैं लोकतंत्र। ये ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है डेमोस और एक है क्रेसिया। डेमोस का मतलब होता है पीपल और क्रेसिया का मतलब होता है रूल। तो ये ग्रीक वर्ड है डेमोक्रेसी, डेमोस और क्रेसिया से मिलकर बना है, जिसका मतलब होता है एक ऐसा रूलिंग सिस्टम जिसमें पीपल के हाथ में कमांड हो, जनता के हाथ में कमांड हो। भले ही यहां पर आप ये कह लें कि सर हमारे हाथ में कहाँ कमांड है, लेकिन वो अल्टीमेटली कमांड आपके हाथ में इसलिए है क्योंकि हम सबने मिलकर तय किया है कि हम पर राज कौन करेगा। तो जब लोगों के द्वारा बनाया गया कोई सिस्टम देश में राज करे, देश में शासन करे, तो उसे लोकतांत्रिक शासन कहते हैं और उसकी डेफिनेशन यहीं से बनती है। लेकिन एक बात ध्यान दीजिएगा, लोकतंत्र के दो रूप होते हैं। एक को कहते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी, डायरेक्ट डेमोक्रेसी, और एक को कहते हैं रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, यानी प्रत्यक्ष लोकतंत्र, और इसे कहते हैं प्रतिनिधात्मक लोक। देखिए, शुरुआत की क्लास में पहले मैं जो विषय आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, चाहता हूँ कि उसका कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर होना चाहिए। जो नए बच्चे हैं उनको ये भी बता दूं कि नोट्स मैं प्रॉपर क्लास में खुद बनवाता हूँ। मेरे पढ़ाने का जो अप्रोच है वो आप जो पुराने बच्चे हैं उनसे नोट्स शेयर करके देख भी सकते हैं। मैं क्लास में एक एक लाइन आपको लिखवाऊंगा। उसका एक कारण ये है कि मैं ये मान कर चलता हूँ, तैयारी में जो सबसे पहली चीज़ जरूरी है वो है आपका कंटेंट बहुत फाइन होना चाहिए। अगर बहुत अच्छा कंटेंट है तो उसको आप जितनी बार हो सके पढ़े। यानी मैं कभी भी इस सिद्धांत में विश्वास नहीं करता कि मैं आपको दस किताब बता दूं, आप उसे खरीद लें और कह दें कि उसे पढ़िए। आप दस किताबों को पढ़ने के बजाय एक अच्छे कंटेंट को दस बार पढ़ने की आदत डालें। कंटेंट बनाना आपके लिए मेरी जिम्मेदारी, मैं क्लास में पूरा नोट्स बनवाऊंगा, पूरा समझाऊंगा, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहता बुकिश लैंग्वेज में आप लाइन बाय लाइन लिखते जाएं। पहले समझना बहुत जरूरी है जो आप पढ़ने जा रहे हैं। तो आज की क्लास में आप ज़्यादातर समझिए, जहां मुझे ज़रूरत लगेगी मैं लिखाऊंगा, पहले वेट करिए। तो मैं, हाँ, हालांकि रफली आप इसको ऐसे लिखते हुए साथ साथ आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन समझना अभी ज़्यादा जरूरी है।
तो मैंने क्या कहा कि लोकतंत्र दो प्रकार के होते हैं, एक प्रत्यक्ष और एक रिप्रेजेंटेटिव, यानी प्रतिनिधात्मक लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र किसे कहा जाएगा बताइए? जहां पर जनता डायरेक्ट डिसीजन ले सके, यानी इस देश के अंदर या किसी भी देश के अंदर अगर शासन के फैसले करते समय जनता से ही सीधे पूछकर सारे निर्णय किए जाएं तो उसे डायरेक्ट डेमोक्रेसी कहते हैं। डायरेक्ट डेमोक्रेसी के कुछ हथियार होते हैं, जैसे एक टर्म यूज किया जाता है रेफरेंडम। रेफरेंडम आपने सुना होगा, जिसको कहते हैं जनमत संग्रह। जनमत संग्रह का मतलब यह होता है कि सरकार यहाँ भी है, देश में भी सरकार है, लेकिन उसके बावजूद वो जब भी कोई बड़ा निर्णय लेने वाली होती है तो जनता को एक जगह इकट्ठा करती है और उसके बाद ये पूछती है कि बताओ भाई इस फैसले पर बढ़ा जाए या ना बढ़ा जाए, जनता की राय उस पर जानी जाती है। तो अगर इस तरह से देश का शासन चलाया जाए तो उसको कहा जाता है डायरेक्ट डेमोक्रेसी। ये समझ में आया? दुनिया में आज की डेट में किसी भी देश में अब ये व्यवहारिक नहीं है। इसका कारण आप समझिए कि समय के साथ हर देश की आबादी बढ़ गई, पॉपुलेशन साइज बड़ी होती गई और ऐसे में व्यवहारिक नहीं रह गया। हालांकि यूरोप के अभी भी कुछ देशों में ऐसे रेफरेंडम कराए जाते हैं, जैसे स्विट्जरलैंड में आज भी सिस्टम का यूज होता है, या किसी बड़े मुद्दे पर आप देखिए यूके में भी होता है या आयरलैंड में भी होता है, लेकिन बड़े देशों में ये व्यवहारिक नहीं, ये प्रैक्टिकलिटी में संभव नहीं है। आप सोचिए, मैंने अभी उदाहरण दिया स्विट्जरलैंड, कि स्विट्जरलैंड में आज भी बहुत सारे फैसले रेफरेंडम से होते हैं, तो कुछ हद तक वहां डायरेक्ट डेमोक्रेसी है। लेकिन भारत जैसे देश में तो ये संभव ही नहीं है। कारण यह है कि स्विट्जरलैंड की जो टोटल पॉपुलेशन है उससे ज्यादा तो भारत में मुखर्जी नगर में लड़के तैयारी कर रहे हैं। तो भारत जैसे देश के लिए व्यवहारिक नहीं है। यहां पर अगर कोई यहाँ डेमोक्रेटिक सिस्टम ऑप्ट किया गया है तो उसको क्या कहा जाता है? Representative democracy. Representative democracy का मतलब क्या हुआ? मतलब जनता शासन में भागीदार है, पार्टिसिपेट कर रही है, लेकिन डायरेक्ट ना करके बल्कि अपने रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू। हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, इलेक्ट करते हैं, उन्हीं को हम एमपी और एमएलए कहते हैं। और एमपी एमएलए पार्लियामेंट में या लेजिस्लेटिव बॉडी में बैठ करके <clears throat> हमारे बिहाफ पर सारे फैसले करते हैं। तो जब इस तरह से किसी देश में शासन किया जाए तो उसको रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी या इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि आज भारत का गवर्निंग सिस्टम कैसा है, तो पहला टर्म आप कहेंगे डेमोक्रेटिक गवर्नेंस है और दूसरा कहेंगे रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है। ये समझ में आ गया?
नहीं, ग्राम पंचायत भी आप नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते हैं? क्योंकि वहां पर भी निर्णय लेने के लिए प्रतिनिधि चुने जाते हैं। हर व्यक्ति यहाँ निर्णय में भागीदार जरूर है, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से भागीदार। अंततः तो सरपंच या ग्राम प्रधान का निर्णय मान्य होता है ना। बस आप ये कह सकते हैं कि जो ग्राम पंचायतें हैं वो संसद का एक लघु रूप है। जैसे पार्लियामेंट देश में सेंट्रल लेवल पर काम कर रही है, स्टेट लेवल पर विधानसभाएं काम कर रही हैं, ऐसे गांव के स्तर पर पंचायत काम कर रही है। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं कहा जा सकता। अब आगे बात करते हैं। हाँ, कुछ और पूछ रहे हैं? नहीं, उसको ध्यान रखिएगा, ग्रास रूट डेमोक्रेसी कहा जाता है। क्यों ग्रास रूट डेमोक्रेसी कहा जाता है? क्योंकि दिल्ली से उतार के जमीन तक लोकतंत्र को पहुंचाना, लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए गांव के लोगों से मिलाकर ग्राम सभा बनी। लेकिन ग्राम सभा हर एक निर्णय में भागीदार नहीं है, क्योंकि अभी आप पढ़ने जा रहे हैं लोकतंत्र में तीन पाया है। विधायी कार्यों के लिए कोई नियम बनना है तो ग्राम सभा बुलाई गई, कार्यपालिका संबंधी निर्णयों पर ग्राम सभा की सहमति की आवश्यकता नहीं है। फिर सरपंच का अधिकार आ जाता है, कार्यकारी निर्णय सरपंच लेता है और वीडियो के माध्यम से प्रशासन चलाया जाता है। तो कहां रह गई डायरेक्ट डेमोक्रेसी? इसीलिए आप देखिएगा, अभी आप यही पढ़ने जा रहे हैं कि लोकतंत्र में सरकार के भी तीन अलग-अलग रूप होते हैं, तीन अलग-अलग अंग होते हैं, जिनको कहा जाता है ऑर्गन्स ऑफ स्टेट। तो जो जनता भागीदार होती है वो विधायी निर्णयों में भागीदार होती है, कार्यकारी निर्णयों में नहीं। यानी अब मैं अगला आपसे वही डिस्कस करने जा रहा था कि किसी भी देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था में <clears throat> जो बहुत महत्वपूर्ण चीज है वो है शक्तियों का पृथक्करण। तो अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है डेमोक्रेटिक सिस्टम के फीचर में, वो है separation of powers. Separation of powers, शक्तियों का पृथक्करण। पृथक्करण, शक्तियों के पृथक्करण का मतलब क्या हुआ कि जो शासन के लिए यानी सरकार के लिए शक्तियां निर्धारित हैं, शासन की शक्तियां, पावर्स ऑफ गवर्नेंस। तो जो गवर्नेंस की पावर है, अगर उसकी बात करें तो क्या-क्या पावर हो सकती है, जरा आप सोचिए। तो पहली पावर तो ये हो गई कि ये नियम कानून तय करे, नियम कानून बनाना।
यानी समाज या देश के लोग किस नियम व्यवस्था में रहेंगे, किन नियमों का पालन करेंगे, वो निर्धारित करना पड़ेगा। तो जब नियम को निर्धारित करने की बात आए, रूल रेगुलेशन बनाने की बात आए, तो जो सरकार का अंग ये काम करे कि नियम ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, उसी को क्या कहा जाता है? विधायिका। यानी इसके लिए एक टर्म यूज किया जाता है और इसको हम कहते हैं लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर। तो लेजिस्लेचर क्या है? Law making body, rule regulation बनाने वाली बॉडी। अब लेजिस्लेचर ने कोई नियम बना दिया, कोई कानून बना दिया, तो उसे इंप्लीमेंट भी तो करना होगा, उसे लागू करवाना होगा। तो इन नियमों को, इन व्यवस्थाओं को जो लागू करवाने का काम करते हैं, उस बॉडी को क्या कहा जाता है? एग्जीक्यूटिव, यानी कार्यपालिका। अब कार्यपालिका का काम यह है कि जो विधायिका ने नियम बनाए हैं उसका पालन करवाया जाए, उसको लागू किया जाए। जैसे मान लीजिए एक नियम ये बना दिया गया कि अगर समाज का कोई भी सदस्य, देश का कोई भी व्यक्ति सड़क पर चलता है तो सड़क पर चलते समय उसे इन नियमों का पालन करना होगा कि रेड लाइट हो जाए तो आप वहीं पर रुक जाइए और ग्रीन सिग्नल होने पर आप आगे बढ़ जाइए। ये नियम हो गया, तो इसी को हम कहते हैं ट्रैफिक रूल्स। तो ट्रैफिक रूल्स बनाया किसने? लेजिस्लेटिव बॉडी ने, लेकिन उसको इंप्लीमेंट कौन करवाएगा तो उसे हम क्या कहेंगे? एग्जीक्यूटिव बॉडी। समझ में आया? यानी सरकार के दो अंग हो गए, कार्यपालिका और विधायिका। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है जहां पर देश की जनता को ये लगने लगे कि ये नियम जो बनाए गए हैं ये गलत, ये सही नियम नहीं, ऐसा नियम नहीं होना चाहिए, ये तो मनमाने तरीके से नियम बना दिया गया। तो ये सही गलत का निर्णय कैसे होगा? इसके लिए देश के लोगों ने मिल करके एक आम सहमति से, एक कॉमन कंसेंस के साथ जो नियम बनाया था, जो संविधान कहलाता है, संविधान ही वो आधार है जो बताएगा कि ये काम गलत है, ये सही। लेकिन जो संविधान बना, उस संविधान की भाषा में बहुत सारी चीजें एम्बिगुअस हो सकती हैं, यानी डाउटफुल हो सकते हैं। यानी एक अंग कह रहा है कि संविधान हमें ये पावर दे रहा है, हम ये नियम बना सकते हैं, और इसलिए यहाँ पर उसने विधानमंडल में कानून बना दिया, लेकिन जनता या लोग कह रहे हैं कि ये नियम नहीं बनना चाहिए, गलत है। तो अब गलत सही का फैसला तो संविधान से होना है। तो जब भी ऐसे कोई डिस्प्यूट अराइज हो जाए, कोई विवाद पैदा हो जाए, तो संविधान की व्याख्या करके ये निर्णय करना पड़ता है कि सही हुआ या गलत हुआ। और इसीलिए एक स्वतंत्र और निष्पक्ष संस्था सरकार की होती है, उसको क्या कहते हैं? जुडिशरी।
यानी आप ऐसे समझिए कि कोई खेल है, अब खेल के अगर नियम नहीं बनाएंगे तो खेल में दिक्कत आएगी। जैसे क्रिकेट का ही उदाहरण ले लें, भारत में बड़ा लोकप्रिय खेल है क्रिकेट, बच्चे गली में खेलना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब हम गली क्रिकेट का उदाहरण लेते हैं, दो टीमें मोहल्ले की इकट्ठी हुई, टॉस हुआ, मैच शुरू हो जाता है, एक टीम यहाँ पर जीत गई टॉस, उसने कहा बैटिंग करेंगे, बैटिंग शुरू हो गई, बॉलर की टीम उधर अपोनेंट वाले फील्डिंग में लग गए और बॉलिंग स्टार्ट हुई। तो जो बैटिंग कर रही टीम होती है उसी के खिलाड़ी अंपायरिंग के लिए उतार दिए जाते हैं। अब पता चलता है कि अपोनेंट टीम कहती है ये बॉल पैर पे लगी है, एलबीडब्ल्यू है, वो कहता है नहीं लगी है, बाहर जा रही थी बॉल। डिसाइड कैसे होगा? तो कई बार आप लोग देखते हैं यहां तक विवाद हो जाता है कि खेल बाद में होता है, पहले कोई और खेला शुरू हो जाता है, दोनों मोहल्ले में मारपीट हो गई। तो इससे बचने के लिए बहुत जरूरी है कि हम नियम बना लें, नियम के अनुसार खेला जाए। और इसीलिए जब आप मानक क्रिकेट खेलते हैं यानी स्टैंडर्ड क्रिकेट खेलते हैं तो आप देखते हैं नियम बनाने वाली एक संस्था है जिसका नाम है आईसीसी। यानी ये कौन तय करेगा? मान लीजिए बुमराह बॉलिंग कर रहे हैं, उन्होंने छह बॉल डाली, बहुत अच्छी डाली, तो क्या रोहित शर्मा कह सकते हैं बड़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हो, सातवां भी तुम ही डालो? नहीं डाल सकते, क्योंकि नियम बना हुआ है छह डिलीवरी पर एक ओवर कंप्लीट हो गया, अब अल्टरनेट दूसरा बॉलर आना चाहिए। ये समझ में आया? तो ये नियम कौन तय कर रहा है कि छह डिलीवरी का एक ओवर होगा? आईसीसी। आईसीसी बहुत सारे नियम बनाएगा। अब आईसीसी ने नियम बना दिए तो उसको पालन करना खिलाड़ियों का काम है कि खिलाड़ी उसी हिसाब से खेले। अगर खिलाड़ियों में कोई विवाद होता है, यानी बॉलर कह रहा है आउट है और प्लेयर कह रहा है नहीं नहीं मैं आउट नहीं हूं, तो फैसला कौन करेगा? एम्पायर। यानी एक कोई ना कोई ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो सही से नियमों का पालन करवाए और देखे कि कुछ गलत ना हो। बिल्कुल यही व्यवस्था देश के शासन में है। देश का शासन कैसे चलेगा, किन नियम कानून के तहत चलेगा, समाज को किन नियम कानून का पालन करना होगा, ये काम जो तय करते हैं उसे कहते हैं लेजिस्लेचर या विधायिका। और फिर इसके बाद इन नियमों का जो पालन करवाते हैं, यानी खिलाड़ी हो गए वो कार्यपालिका और अंपायर हो गए जुडिशरी। यानी जुडिशरी का काम है ये देखना कि सही गलत तो नहीं हो रहा। अगर सही गलत की बात आती है तो जुडिशरी संविधान में लिखे गए नियमों के आधार पर सारी व्याख्या करती है। और इसीलिए सरकार के तीन अंग होते हैं, कौन कौन से? कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। यहां तक बात समझ में आ गई? अब अगला पॉइंट बहुत अहम है, इसको भी समझिएगा। यानी आपने सबसे पहले समझा कि प्रेजेंट टाइम में इंडिया में किस तरह का गवर्निंग सिस्टम है, डेमोक्रेटिक गवर्नेंस। किस तरह की डेमोक्रेसी है, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। और रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि यानी पीपल्स द्वारा इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव देश का शासन चला रहे हैं।
और फिर इसके बाद अगला पॉइंट आपने समझा कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नेंस में दो फीचर सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, rule of law and separation of power. Separation of power किसे कहते हैं? जहां सरकार के तीन अंग होते हैं, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। तीनों के बीच यहाँ शक्तियां बटी होती हैं, एक नियम बनाता है, एक उसे लागू करवाता है, एक उसके लिए न्याय विधान तय करता है। ये समझ में आ गया इतना? इसको शॉर्ट में पहले लिख लीजिए, फिर आगे बढ़े। लिखिए, हेडिंग लिखिएगा वही इंडियन पॉलिटी, भारतीय राज व्यवस्था। लिखिए, a set of rules, a set of rules under which, under which people of the country, people of the country govern, people of the country governed is called constitution, is called constitution. Constitution is the basic principle, Constitution is the basic governing principle, Constitution is the basic governing principle, basic governing principle which defines, which defines powers and authorities, which defines powers and authorities, powers and authorities of the governing body, of the governing body, of the governing body called state, called state, S T A T E, called state. The state consists of four elements. The state consists of four elements. The state consists of four elements. These are, these are territory, these are territory, the people, the people, government, government and sovereignty, and sovereignty, and sovereignty.
The unrestricted authority, the unrestricted authority to take decision, to take decision, to take decision is called sovereignty, is called sovereignty. There are two types of state. There are two types of state. There are two types of state. One, autocratic state, autocratic state, and second democratic state, and second democratic state. Hindi में यहां तक लिख लीजिए। नियमों का वो संग्रह है, नियमों का वो संग्रह है, नियमों का वो संग्रह है जिसके द्वारा किसी देश की जनता शासित होती है, जिसके द्वारा किसी देश की जनता शासित होती है, जिसके द्वारा किसी देश की जनता शासित होती है, किसी देश की जनता शासित होती है, जनता शासित होती है, संविधान कहलाता है, संविधान कहलाता है, संविधान कहलाता है। संविधान देश के शासन का, संविधान देश के शासन का, संविधान देश के शासन का वो मूल सिद्धांत है, देश के शासन का वो मूल सिद्धांत है, देश के शासन का वो मूल सिद्धांत है जो शासन की शक्तियों, जो शासन की शक्तियों और प्राधिकार, शासन की शक्तियों और प्राधिकार को निर्धारित करता है, शासन की शक्तियों और प्राधिकार को निर्धारित करता है, शक्तियों और प्राधिकार को निर्धारित करता है, निर्धारित करता है।
शासन करने वाली इकाई को, शासन करने वाली इकाई को राज्य कहा जाता है। शासन करने वाली इकाई को राज्य कहा जाता है। शासन करने वाली इकाई को राज्य कहा जाता है। और राज्य चार तत्वों से मिलकर गठित होता है। और राज्य चार तत्वों से मिलकर गठित होता है। चार तत्वों से मिलकर गठित होता है। पहला भूभाग या राज्य क्षेत्र, पहला भूभाग या राज्य क्षेत्र, भूभाग या राज्य क्षेत्र। दूसरा लोग, तीसरा सरकार, सरकार और चौथा संप्रभुता, चौथा संप्रभुता। निर्णय लेने की निर्बाध स्वतंत्रता, निर्णय लेने की निर्बाध स्वतंत्रता, निर्णय लेने की निर्बाध स्वतंत्रता, निर्बाध स्वतंत्रता, निर्बाध स्वतंत्रता संप्रभुता कहलाती है। निर्बाध का मतलब अनरिस्ट्रिक्टेड, बिना किसी बाधा के। निर्बाध स्वतंत्रता संप्रभुता कहलाती है, संप्रभुता कहलाती है। एसएससी के तैयारी करने वाले बच्चों में एक बड़ी गलत सी धारणा है, वो ये मानते हैं कि जीएस फैक्ट है और फैक्ट रट लिया जाए वही आना। आज जो एसएससी में बहुत सारे बच्चों के लिए ये सेगमेंट बड़ा चैलेंजिंग हो गया है। कई बच्चे मिलते हैं, वो कहते हैं सर मेरा सिलेक्शन रुका जीएस की वजह से, मैथ्स में मेरे 48 नंबर आए थे, रीजनिंग में उनचास आए थे, इंग्लिश में सैंतीस नंबर थे, जीएस में पाँच आ गए। कोई तो ऐसे भी मिलते हैं जो बताते हैं जीएस में निगेटिव मार्क्स आ गए, मुझे तो समझ में नहीं आता क्या पढ़ कर गए थे। अगर आप कोचिंग क्लासेस भी ना करें, कोई भी टीचर से ना पढ़ें, तब भी मैं दावे से कहता हूँ केवल बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी अच्छी है तो जीएस में दस बारह नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं। एक तो टेंडेंसी बना दी गई है कि यूट्यूब पर बहुत सारे लोग आते हैं और ऐसा बता देंगे देखो जीएस में ये क्वेश्चन आए ये आए, और बिल्कुल डरा देंगे, लगेगा क्या है। केवल सामान्य समझ की जरूरत है। हमारी दिक्कत क्या है कि हम एक गाइड उठाते हैं और उसको पूरा रट लेते हैं। यहाँ तक बच्चे आकर बोल देते हैं सर हमने किताब पूरी रट ली थी फिर भी तीन नंबर आए। कारण क्या है कि आप तथ्यों को रट करके इसे तैयारी नहीं मान सकते। अच्छा रट भी लेते हैं, चलिए मानता हूं कि आपकी कैपेसिटी बहुत अच्छी, आपने रट लिया, लेकिन परीक्षा भवन में चार ऑप्शन देखते ही सब बाउंस होने लगता है कि ये भी होगा कि ये भी होगा। तथ्यों को याद रख पाना बहुत मुश्किल हो जाता है।
वो तथ्य आप यकीन नहीं करेंगे, 22 साल मुझे हो जाएगा अपने पढ़ने और पढ़ाने के कैरियर में। मैंने खुद भी तैयारी की थी, उसके बाद मैं पढ़ा रहा हूं पिछले 15 साल से। आज भी मुझे फैक्ट रिवाइज करने पड़ते हैं। जब मुझे नहीं एकदम 100% याद रहते हैं तो मैं कैसे मान लूं कि आपको याद रहेंगे। तो बेहतर तरीका होता है कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होनी चाहिए। मैं जब कोई प्रश्न हल करता हूं उसके विकल्प सामने देख करके अपने उसी कॉमन सेंस का इस्तेमाल करके आंसर तक पहुंचता हूं। और ये कैपेसिटी जिस दिन आपके अंदर आती है, जीएस की तैयारी यही है। आज भी एसएससी में अभी मेंस का जो पेपर मैं देखा, जो अभी इस साल पेपर आया था, दो बार मेंस के पेपर में जीएस का पेपर जैसा आया, वो एक इंडिकेशन, क्योंकि पिछले बार तो चार सेट आए थे, इस बार तो एक ही सेट आया। पांचों सेट उठाकर आप देख लीजिए, मेंस की तैयारी या टीयर वन की तैयारी में कोई फर्क नहीं है, दोनों का लेवल लगभग एक जैसा, उन्नीस बीस का फर्क बहुत थोड़ा बहुत है। और अब एसएससी में जीएस के जैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो कंसेप्ट बेस्ड ज्यादा स्टडी की डिमांड कर रहे हैं। आपकी समझ जितनी अच्छी होगी उतना ही आप बेहतर स्कोर कर पाए। अच्छा, उसमें 25 प्रश्नों में मैंने ये ऑब्जर्व किया कि लगभग 8 से 9 प्रश्न ऐसे आ रहे हैं जो बहुत जनरल स्टडी की डिमांड करते हैं। कुछ लोग जीएस को बहुत सरल दिखाने के लिए वही 8-9 प्रश्न आपके सामने उदाहरण में रख देंगे। अच्छा, करते क्या, एक सेट पेपर तो टीयर वन में होता नहीं, बहुत सारे सेट पेपर के बनते हैं, तो जो जो आसान आसान प्रश्न सारे सेट के उठाकर लगा देंगे, कहेंगे इस बार एसएससी में आया। लेकिन हर सेट पेपर में मैंने देखा 8-9 प्रश्न बहुत सरल आए, तो लगभग आप देखिएगा 12-13 प्रश्न थोड़ा सा मॉडरेट स्टैंडर्ड के थे, यानी उसके लिए आपकी थोड़ी सी समझ विकसित होनी चाहिए। और 2-3 प्रश्न बड़े एब्सर्ड टाइप के आते हैं, वो हल्के भी हो सकते हैं और इतने टफ भी हो सकते हैं कि वो आप क्या मैं नहीं हल कर पाऊंगा। तो आप यहां पर दिमाग में ये मत रखिए कि जीएस में मैं ऐसी तैयारी कर लूंगा कि 25 में 25 करके आऊंगा। जीएस में बहुत आसानी से ढंग से पढ़ा जाए 17-18 किया जा सकता है, लेकिन जितना आप विषय को समझ कर पढ़ेंगे उतना ही तथ्य याद करना आसान हो जाए। हम क्या करते हैं, सीधे आर्टिकल उठाते हैं, रटना शुरू किया, आर्टिकल 52 में ये है, 53 में ये है, 54 में ये है, और फिर ऐसे ऐसे भी लोग आपको मिलेंगे कोड भी सिखाते हैं कि ये कोड है इसको याद कर लो। अरे कितने कोड याद करोगे, जीएस में एक विषय थोड़ी है। आप विषयों को समझने की आदत डालिए। अभी तक जितना भी मैंने डिस्कस किया वो बड़ा व्यवहारिक ज्ञान है, कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है। बेसिक बेसिक चीजें क्लियर हो जाए तो अपने आप प्रश्नों को हल करने की क्षमता बढ़ जाती है। तो मैंने अभी आपसे कहा कि किसी देश में शासन करने वाली संस्था को संवैधानिक भाषा में क्या कहा जाता है, ये प्रश्न आया था, तो आंसर क्या लगाएंगे?
किसी देश में शासन करने वाली संस्था को संवैधानिक भाषा में क्या कहा जाता है? The authority which govern the country is term in constitutional language as, तो आंसर क्या लगा कर है? स्टेट कहा जाता है। और क्या आपने कभी गौर किया कि हमारे संविधान में भी स्टेट ही लिखा हुआ है? जैसे आप एक टॉपिक पढ़ते हैं directive principles of state policy, वहां स्टेट शब्द इसी रेफरेंस में आया है। स्टेट का मतलब ही होता है गवर्नमेंट। स्टेट को ब्रॉडर कंसेप्ट में वहां डिफाइन किया गया कि स्टेट का मतलब क्या है। आर्टिकल 36 इसी से शुरू ही होता है, उसमें स्टेट की डेफिनेशन लिखी है। बल्कि आप फंडामेंटल राइट्स पढ़ते हैं तो उसमें आर्टिकल 12 में स्टेट की डेफिनेशन लिखी है। तो स्टेट के रेफरेंस अलग अलग हो सकते हैं। जब आप देश की प्रशासनिक इकाइयों के लिए शब्द प्रयोग करते हैं तब भी स्टेट बोला जाता है, और जब देश के शासन करने वाली संस्था को आप बोलते हैं तब भी स्टेट कहा जाता है। यानी स्टेट का यूज दो रेफरेंस में हो सकता है। समझ में आया? दूसरा, स्टेट कितने एलिमेंट से मिलकर बनता है? चार। कौन कौन से? टेरिटरी, पीपल, गवर्नमेंट और सॉवरेनिटी। सॉवरेनिटी क्या है? अनरिस्ट्रिक्टेड अथॉरिटी, यानी निर्णय हम खुद लेंगे, देश के लोग निर्णय लेंगे, तो इसी को कहते हैं संप्रभुता। और यहाँ पर नोट में एक पॉइंट लिखेगा, वो एक फैक्ट है जो आ सकता है पेपर में। नोट में नीचे लिखे, लिखिए the term state in its modern sense, the term state in its modern sense, the term state in its modern sense was first used by was first used by used by Machiavelli Machiavelli in his book in his book The Prince, in his book The Prince. आधुनिक संदर्भ में आधुनिक संदर्भ में आधुनिक संदर्भ में संदर्भ में राज्य शब्द का प्रयोग राज्य शब्द का प्रयोग पहली बार राज्य शब्द का प्रयोग पहली बार राज्य शब्द का प्रयोग पहली बार इटली के एक महान राजनीतिज्ञ इटली के एक महान राजनीतिज्ञ इटली के एक महान राजनीतिज्ञ मैकियावेली ने मैकियावेली ने अपनी पुस्तक द प्रिंस में किया, अपनी पुस्तक द प्रिंस में किया।
पैरा चेंज करके लिखिए। Presently, presently India is a democratic state, India is a democratic state, India is a democratic state. The term democracy, the term democracy is derived from, the term democracy is derived from two Greek word, derived from two Greek word, two Greek word, demos and kratia, demos and kratia, demos and kratia. The literal meaning of demos is people. The literal meaning of demos is people. The literal meaning of demos is people. Literal meaning of demos is people and kratia means rule. And kratia means rule. Therefore, therefore, a ruling pattern, a ruling pattern in which country is governed, in which country is governed, is governed by the people, by the people is called democracy, is called democracy, is called democracy. Hindi में लिखिए, राज्य के दो प्रकार हो सकते हैं, राज्य के दो प्रकार हो सकते हैं, दो प्रकार हो सकते हैं। पहला स्वेच्छाचारी राज्य, स्वेच्छाचारी राज्य, स्वेच्छाचारी राज्य, और दूसरा लोकतांत्रिक राज्य, दूसरा लोकतांत्रिक राज्य। आज पूरी दुनिया में क्या कहीं कोई ऐसी कंट्री है जिसे आप ऑटोक्रेटिक स्टेट के रूप में डिफाइन कर सकें? नॉर्थ कोरिया। वैसे लीगली वो भी डेमोक्रेटिक है, लेकिन वही बात है कि केवल कानून में लिख देने से कि हम डेमोक्रेटिक हैं, आप डेमोक्रेटिक नहीं हो जाते।
हाँ, डेमोक्रेसी है कुल मिला के, बाकी मोनार्की तो है ही है, लेकिन वो मोनार्की नॉमिनल है, केवल दिखाने के लिए है, रियल में वो डेमोक्रेटिक है, क्योंकि आज सत्ता का पूरा नियंत्रण जनता के हाथ में। मैंने नॉर्थ कोरिया इसलिए जिक्र किया कि वैसे तो मैंने कहा लीगली वो भी डेमोक्रेटिक है, उसका नाम ही है Democratic Republic of North Korea, लेकिन वो कहने के लिए डेमोक्रेटिक है, वास्तव में वहां पर किंग जोम के हाथ में सारी सत्ता है। इतनी बड़े स्तर की सत्ता है कि जब चाहे तब किसी को तोप से उड़ा दे, ठीक है, वहां के जनरल को ही तोप से उड़ा दिया। तो इसका मतलब ये हो गया कि वो कहने के लिए डेमोक्रेटिक है, रियल सेंस में डेमोक्रेटिक नहीं, बल्कि डेमोक्रेसी की सबसे अच्छी परिभाषा अमेरिका के राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन की मानी जाती है, जिन्होंने कहा था by the people, for the people, of the people. ठीक है, हिंदी में लिखिएगा, वर्तमान में भारत में, वर्तमान में भारत में, वर्तमान में भारत में लोकतांत्रिक शासन है, भारत में लोकतांत्रिक शासन है, लोकतांत्रिक शासन है। लोकतंत्र के लिए अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी, लोकतंत्र के लिए अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी, लोकतंत्र के लिए अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी यूनानी भाषा के दो शब्दों, यूनानी भाषा के दो शब्दों, यूनानी भाषा के दो शब्दों डेमोस और क्रेसिया से मिलकर बने हैं, डेमोस और क्रेसिया से मिलकर बने हैं, क्रेसिया से मिलकर बने हैं। डेमोस का अर्थ, डेमोस का अर्थ, डेमोस का अर्थ लोग और क्रेसिया का अर्थ शासन से है, और क्रेसिया का अर्थ शासन से है। इस प्रकार, इस प्रकार लोकतंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था है, लोकतंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था है, एक ऐसी शासन व्यवस्था है जिसमें शासन लोगों के पास है, जिसमें शासन लोगों के पास है, शासन का अधिकार लोगों के पास है या शासन लोगों के पास है। तो यहां तक सब कुछ क्लियर है? किसी को कोई डाउट? पैरा चेंज करके लिखिए, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फॉलोड, हाँ, एक ही एक ही एक ही चीज सेम है। देखिए, Indian constitution followed, Indian constitution followed representative democracy, representative democracy, representative democracy, representative democracy in which, in which representatives, representatives elected by the people only, representatives elected by the people only, elected by the people only have the authority, have the authority, have the authority to govern the country, to govern the country. भारतीय संविधान, भारतीय संविधान, भारतीय संविधान प्रतिनिधात्मक लोकतंत्र को अपनाता है। भारतीय संविधान प्रतिनिधात्मक लोकतंत्र को अपनाता है, प्रतिनिधात्मक लोकतंत्र को अपनाता है, प्रतिनिधात्मक लोकतंत्र को अपनाता है, लोकतंत्र को अपनाता है, जिसमें, जिसमें देश पर शासन करने का अधिकार, देश पर शासन करने का अधिकार जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों को ही है। शासन करने का अधिकार जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों को ही है, जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों को ही है। तो मैंने जितना अभी तक आपको समझाया उसी को वर्डिंग में आपको लिखाया, ठीक है। अब बात करते हैं, एक चीज आप और समझिए कि भारत में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, यहाँ पर सरकार के तीन अंग हैं, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। लेकिन जैसे ही आप एग्जीक्यूटिव के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं, यही आपका पहला टॉपिक होगा, तो आप ये देखते हैं कि भारत में एग्जीक्यूटिव के टू टीयर सिस्टम काम कर रहे हैं, यानी दो स्तर पर ये काम कर रहे हैं। एक को नाम दिया गया है द यूनियन एग्जीक्यूटिव, इसे कहते हैं द यूनियन एग्जीक्यूटिव, यानी संघ की कार्यपालिका, संघ की कार्यपालिका, और एक को कहते हैं द स्टेट एग्जीक्यूटिव, The state executive यानी राज्य की कार्यपालिका, राज्य की कार्यपालिका। तो कार्यपालिका का काम है जो नियम कानून बने उसको लागू करवाना। तो ऐसा क्यों है हमारे देश में कि दो स्तर पे कार्यपालिका काम कर रही, बल्कि व्यवहारिक तौर पर तो हम ये भी कह सकते हैं तीन स्तर की सरकार है, क्योंकि गांव में पंचायत भी काम कर रही है। लेकिन अगर मोटे तौर पर हम समझ लें, पंचायत तो चलो बाद में आया, कि भारत में दो स्तर पे सरकारें काम कर रही, इसी को हम सरकार कह सकते हैं, एक संघ की कार्यपालिका, एक राज्य की। तो इसका कारण क्या? तो इसका कारण है कि हमारे देश का जो संविधान बनाया गया वो जिस सिस्टम को फॉलो करता है उसे कहते हैं फेडरल गवर्नेंस। फेडरल गवर्नेंस यानी इसे संघीय शासन कहा जाता है, संघीय शासन। अब संघीय शासन का मतलब क्या होता है कि शासन दो प्रकार के होते हैं। एक होता है एग्जीक्यूटिव गवर्नेंस में सारा सिस्टम एक के कंट्रोल में हो, उसे यूनिटरी गवर्नेंस कहा, एकात्मक शासन। एकात्मक शासन का मतलब हुआ कि सारी सरकार की शक्तियां एक हाथ में होंगी, कार्यपालिका एक, विधायिका एक, न्यायपालिका एक। फिर समझिए, अगर कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका तीनों ही किसी एक के पास हो तब तो डेमोक्रेटिक ही नहीं रहा, क्योंकि डेमोक्रेसी का मैंने एक फीचर आपको बताया क्या, सेपरेशन ऑफ पावर, शक्तियां बटी होनी चाहिए। अगर शक्तियों का बंटवारा ही खत्म कर दिया जाए, कहा जाए कार्यपालिका ही विधायिका और विधायिका ही न्यायपालिका, तो, तो फिर वही बात हो गई कि यहाँ पर जो सरकार है वही संसद है और संसद ही न्यायपालिका है। फिर तो ऑटोक्रेटिक रूल आ गया जो पहले था। तीनों अलग अलग हैं, लेकिन तीनों अलग अलग होते हुए भी पूरे देश में राष्ट्रीय स्तर पर एक ही, यानी देश की एक संसद, देश की एक सरकार, देश की एक सुप्रीम कोर्ट। समझ में आया? तो उसको कहते हैं यूनिटरी। जैसे यूके में जब हम यूके की बात करते हैं तो यूके पर्टिकुलरली अगर आप देखें चार राज्यों से मिलकर बना। एक का नाम है वेल्स, एक का नाम है स्कॉटलैंड, एक का नाम है इंग्लैंड और एक का नाम है नॉर्दर्न आयरलैंड। ठीक है, तो Northern Ireland, England, Wales, Scotland ये चार राज्य हैं, लेकिन चारों राज्यों में अलग अलग सरकारें नहीं हैं। यहाँ की पूरी सरकार केवल राष्ट्रीय सरकार, उसे गवर्नमेंट ऑफ यूके कहा जाता है, वही यहाँ पर पूरा निर्णय सभी राज्यों के लिए भी करती है। फिर यूके में पार्लियामेंट भी है, वही पार्लियामेंट जो कानून बनाएगी वो सब पर एक समान रूप से लागू होगा। यूके में जुडिशरी का भी स्ट्रक्चर है, लेकिन पूरा यूनिफाइड सिस्टम है। तो इस तरह के गवर्निंग सिस्टम को कहा जाता है यूनिटरी गवर्नमेंट। समझ में आया? लेकिन भारत ने यूके की तरह यूनिटरी सिस्टम फॉलो नहीं किया, क्योंकि भारत बहुत बड़ा देश था और ना केवल बड़ा देश था बल्कि यहाँ पर विविधता भी बहुत ज्यादा है।
यानी डाइवर्सिटी भी बहुत ज्यादा। तो हम ये कह सकते हैं due to the large size of country, चाहे हम एरिया में बात करें सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है, चाहे पॉपुलेशन में बात करें पहले सेकंड थे वो भी फर्स्ट आ गए हैं अब तो। तो इतना बड़ा देश है कि यहाँ पर ऐसे में प्रशासन चलाने के लिए यूनिटरी सिस्टम हमारे लिए बहुत सक्सेसफुल नहीं हो सकता। तो हमने एक फेडरल सिस्टम ऑप्ट किया। हालांकि फेडरेशन के कुछ फीचर्स होते हैं जिसमें सेंटर और स्टेट में पावर जब बांटी जाती है तो स्टेट को ज्यादा स्ट्रांग बनाया जाता है, लेकिन भारत ने इस तरह का फेडरल सिस्टम ऑप्ट नहीं किया। भारत ने एक ऐसा फेडरल सिस्टम ऑप्ट किया जिसमें सेंटर ज्यादा स्ट्रांग है, जैसे कनाडा में सिस्टम है। लेकिन इतना कम से कम आप जरूर ध्यान रखिएगा कि भारत ने या भारत के संविधान ने फेडरल गवर्निंग सिस्टम को ऑप्ट किया, इसीलिए हमारे यहाँ कार्यपालिका और विधायिका की शक्तियों को दो में बांटा गया। और हमारे संविधान में साफ-साफ लिखा गया है, और जहां लिखा गया उसका नाम है seventh schedule of the constitution. संविधान की सातवीं अनुसूची में तीन लिस्ट बनी हुई, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट मैटर है उस पर यूनियन का जुरिस्डिक्शन है, स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट है उस पर राज्यों का अधिकार है। ये बात अलग है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या कहा, भारत में केंद्र को ज्यादा मजबूत बनाया गया। ऐसे बहुत सारे प्रोविजंस है जहां पर भारत का संविधान फेडरल ना होकर के यूनिटरी हो जाता, जैसे इमरजेंसी सिचुएशन में हमारा संविधान यूनिटरी बन जाता। लेकिन अल्टीमेटली एक पॉइंट याद रखिए कि भारत में सरकार के दो स्तर इसलिए हैं केंद्र और राज्य में, क्योंकि हमारा संविधान संघीय है। हमारे यहाँ संसद केंद्र में है तो राज्यों में विधानसभा भी कानून बना रही है, ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे यहाँ फेडरल स्ट्रक्चर को ऑप्ट किया गया। तो आप जो पढ़ने जा रहे हैं पॉलिटी के अंतर्गत, वो तीन मेजर टॉपिक को दो में बांट दीजिए। एक एग्जीक्यूटिव पढ़ेंगे तो यूनियन का पढ़ेंगे, स्टेट का पढ़ेंगे, लेजिस्लेचर पढ़ेंगे तो यूनियन का पढ़ेंगे, स्टेट का पढ़ेंगे, जुडिशरी पढ़ेंगे तो यूनियन और स्टेट दोनों पढ़ेंगे। यही छह मेजर टॉपिक आपके होने वाले हैं। तो पैरा चेंज करके लिखिएगा, लिखिए, in a democratic government, in a democratic government separation of power, separation of power is an essential feature, is an essential feature. This means, this means There are three organs of state. There are three organs of state. Three organs of state called executive, called executive, <clears throat> executive, legislature, legislature and judiciary, and judiciary, and judiciary. Since Indian Constitution, since Indian Constitution followed, followed the federal provisions of governance, the federal provisions of governance, federal provisions of governance, therefore, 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 there are two tier of, there are two tier of executive and legislature. Two tier of executive and legislature. Executive and legislature. Legislature. एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में, एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में, एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में शक्तियों का पृथक्करण, शक्तियों का पृथक्करण, शक्तियों का पृथक्करण अनिवार्य विशेषता होती है, अनिवार्य विशेषता होती है। शक्तियों का पृथक्करण अनिवार्य विशेषता होती है। इसका अर्थ है, इसका अर्थ है राज्य के तीन अंग होते हैं, राज्य के तीन अंग होते हैं, राज्य के तीन अंग होते हैं, कार्यपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, विधायिका और न्यायपालिका, और न्यायपालिका। क्योंकि भारत का संविधान, क्योंकि भारत का संविधान क्योंकि भारत का संविधान संघीय ढांचे में बनाया गया है, संघीय ढांचे में बनाया गया है, संघीय ढांचे में बनाया गया है, इसीलिए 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 यहाँ कार्यपालिका और विधायिका के दो स्तर हैं। यहाँ कार्यपालिका और विधायिका के दो स्तर हैं। कार्यपालिका और विधायिका के दो स्तर हैं। अब आप लोग एक टेबल बनाइएगा इस तरह। देखिए, भारत के संविधान में कुल 22 भाग हैं, जिसमें से भाग 5 में यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में, यूनियन लेजिस्लेचर के बारे में, यूनियन की जुडिशरी के बारे में बताया गया।
बिल्कुल ठीक इसी तरह से अगले भाग में, भाग छह में, राज्य की कार्यपालिका, राज्य की विधायिका और राज्य की न्यायपालिका के बारे में बताया गया। यही दो ऐसे पार्ट हैं जो आपके तैयार हो गए, तो मैं कह सकता हूं कि पॉलिटी में लगभग 90% क्वेश्चन इसी एरिया से पूछे जाते हैं। भाग पांच और भाग छह पढ़ना। जैसे आप इस बार का पेपर देखिए, प्रश्न पूछा गया संविधान के किस भाग को राज्यों का संविधान कहा जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ स्टेट्स। तो राज्य के बारे में जिस भाग में बात की गई उसे राज्यों का संविधान कहेंगे, यानी राज्य का पूरा गवर्निंग सिस्टम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट सिक्स में मेंशन है और सेंटर के लिए पूरा प्रोविजन वो पार्ट फिफ्थ में दिया गया। तो जब हम पढ़ना शुरू करेंगे कार्यपालिका वाले टॉपिक में, तो पहले क्या पढ़ेंगे, संघ की कार्यपालिका। और अगर ये बहुत ढंग से समझ में आ गया तो ये आप कम भी पढ़े तो अपने आप इसका जवाब देने की स्थिति में। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूं, मान लीजिए मैंने आपको संघ की कार्यपालिका में एक टॉपिक पढ़ाया कि भारत सरकार को लीगल मैटर पर एडवाइस देने के लिए एक लॉ ऑफिसर भी अपॉइंट किया जाता है और उसी को अटॉर्नी जनरल कहते हैं। अब अटॉर्नी जनरल एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस, एक संवैधानिक पद है, उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और वो भारत सरकार को विधिक मामलों में परामर्श देता है, यानी वो भारत सरकार का लीगल एडवाइजर, सरकारी वकील जैसा समझ लीजिए। लेकिन आप पेपर देने गए और एग्जाम में वहां पर मान लीजिए आ गया कि राज्य सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन कहलाता है, तो अगर आपको केवल इतना पता है कि जैसे सेंटर में अटॉर्नी जनरल होते हैं ऐसे स्टेट्स में एडवोकेट जनरल होते हैं, तो अपने आप आंसर आ जाएगा कि जो काम सेंटर में अटॉर्नी जनरल का होगा वो काम स्टेट में एडवोकेट जनरल करेगा। या मान लीजिए मैंने आपको पढ़ाया कि यूनियन एग्जीक्यूटिव की सारी पावर प्रेसिडेंट के हाथ में होती है, इसीलिए प्रेसिडेंट को head of the union executive कहा गया। और आपके पेपर में आ गया कि स्टेट एग्जीक्यूटिव का हेड कौन होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, गवर्नर। तो जब स्टेट एग्जीक्यूटिव का हेड पूछा जाए तो गवर्नर, यूनियन एग्जीक्यूटिव का हेड पूछा जाए तो प्रेसिडेंट। ये बात अलग है कि भारत में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, यानी एक टर्म और पढ़ने वाले आप लोग कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। अब पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी किसे कहते हैं, जहां पर दो तरह के हेड होते हैं, एक कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होता है, नॉमिनल हेड होता है, और एक रियल हेड होता है। तो रियल हेड भारत में प्रधानमंत्री है या राज्यों में मुख्यमंत्री है, यानी प्रेसिडेंट और गवर्नर को नॉमिनल हेड माना गया, औपचारिक प्रधान है, क्योंकि राष्ट्रपति और राज्यपाल ये अपने काम एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस पर करते हैं और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस उनके लिए बाइंडिंग होती है, यानी राष्ट्रपति हो चाहे राज्यपाल हो, उनको मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही काम करना पड़ता है। तो भारत में जो शासन की पूरी व्यवस्था है उसमें आप यूनियन को भी बहुत अच्छे से समझ लें तो स्टेट वाला टॉपिक अपने आप आपको समझ में आने लगेगा। हालांकि मैं दोनों पढ़ाऊंगा, तो हम लोग शुरुआत करेंगे सबसे पहले द यूनियन एग्जीक्यूटिव से। तो अगली हेडिंग लिखिए द यूनियन एग्जीक्यूटिव, संघ की कार्यपालिका, द यूनियन एग्जीक्यूटिव, संघ की कार्यपालिका।
संघ की कार्यपालिका, कार्यपालिका। नीचे ब्रैकेट में लिखेगा आर्टिकल 52, आर्टिकल 52, फिर डैश देकर लिखिए आर्टिकल 78, आर्टिकल 78 यानी बावन से 78, अनुच्छेद बावन से 78। और फिर उसमें पॉइंट आउट करिए, पहला लिखिए the president, the president, the president राष्ट्रपति। दूसरा लिखिए द वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति, द वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति। तीसरा लिखिए union council of ministers, union council of ministers संघीय मंत्रिपरिषद, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स संघीय मंत्रिपरिषद। चौथा लिखिए attorney general of India, attorney general of India Bharat का महान्यायवादी। तो इसी एक एक टॉपिक को लेकर के कल की क्लास से हम लोग आगे बढ़ेंगे। आपका सिलेबस मैंने स्टार्ट कर दिया है, आज एक जनरल इंट्रोडक्शन दिया, कल की क्लास में द प्रेसिडेंट टॉपिक से हम लोग शुरुआत।